कि नमस्कार दोस्तों मायां के त्यादव आपके इस यूटूब चैनल इंदुर्स्तान डेरी फार में आपका स्वागत करता हूं किसान भाईयो आज मैं आपको जो फार मुल्ला बताने जा रहा हूं वो आजारों सालों से हमारे जो बुजर्ग हैं वो उसका उप्यों करेके आ रहे हैं और उनका जो रजल्ट है वो भी 100% मिलने वाला है और उनको भी मिलता आया हुआ है तो बात कहां से करते हैं शरू जब आपके पशू प्रगनेंट हो जाते हैं और उसको जो ब्याने के अंदर तीन महीने बज़ जाते हैं तो मैं क्योल बैश की बात करूँगा गाई के आप अपनी इसाब से देख लीजी क्योंकि जो गाई की गरभ अवस्त है उन्हो महीने तक कि उत्ती है और भैश की दश महिने टक की इसलिये इसलिए मैं गाई की गरब अवस्थ talkin again कि बारे में बात करूँगा कि 6 किलो जो आपका सर्शों गत्यल होता है वो आपको लेना है और उसको गरम करकर बिल्कुल अच्छी तरह गरम करके एक ठंडा होने के बाद उसको एक बोतल के अंदर बर लेना है और बोतल के अंदर बरने के बाद उसको आपने पशुबो डेली वो 6 किलो तेल 100 गिराम के मा अंदर आपको क्या करना है कि जो आपका तीन किलो घी है जिसको मखन नहीं गी लेना है आपको मखन इतने जाता फाइदा नहीं करेगा और गी लेने के बाद आपको क्या करना है उसको डेली 100 गिराम अपने पशु को दे देना है और जो तीन किलो घी है वो आपने पशु को आ वो बताने वाला जिस पहले बात तो जो आपके पशू जो बिवच्चा देगा डिलेवरी का शमय बिल्कुल नजितिक आजाएगा उस शमय आपका जो पशू है वो बिल्कुल आइनर्जी से बरपूर होगा उसको बिवच्चा देने में किसी परकारी को दिकत नहीं होगी उस उसके बाद इश को शबशेमी बहतर हो फायता है वो जो 108 पर आपके पशू क मत खिलाई नाइन में को değil कशी जी ङूर्मुल के उपढ़ जिसान आपकी पशू का आटर संबहेत्यyn देखने के लाइक मिलेगा बिल्कुल एवन्वाल्टी वोर उसके साथ-साथ आपको जो द पाते ने भी पिछले ब्यांत के बजाए 2-4 परसेंट अधिक मिलेगा ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यह फार्मुला आम भी अपने पशों के उपर आर ब्यांत जिरार डिलेवरी टाइम पर यूज करते हैं अब जो वैसा आपको शकरीन में फोड़ी देर पहले पीछ से दिखे थी वुष्क को अब तक तीन किलो तेल खिला चुँगा हूं और कम से कम माली जी आप 6 किलो और खिला हूंगा आप 6-15 किलो तक आपका जो मस्ट्रेड ओयल जिसको सर्षों का तेल बोला जाता है वो खिला सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आ दन्यवाद जे इंजे बार जो शिम्मा पर जवान खेत में किसान जो भी बाई लगे हैं उनको बार बार दन्यवाद दन्यवाद